जैशी किशना दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर आज मैं आपको फालगून मास के शुकल पक्स की आमल की एकादशी की कथा सुनाऊंगी लेकिन वीडियो शुर करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो कर दें और पास में लगे बैल आइकन को भी दबा दें ताक कि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोडिफिकेशन आपको मिल जाए तो चलिए शुर करते हैं फालगून मास के शुकल पक्स की आमल की एकादशी की कथा मानधाता बोले कि हे वशिष्ट जी यदि आप मुझ पर कृपा करें तो कि इसी ऐसे वरत की कथा कहिए जिससे मेरा कल्यान हो महर्शी विशिष्ट बोले कि हे राजन सब वरतों से उत्तम और अंत में मोक्ष देने वाले आमल की एकादशी के वरत का मैं वर्णन करता हूं यह एकादशी फालगून माहा के शुकल पक्ष में होती है इस वरत के करने से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं इस वरत का फल एक हजार गोदान के फल के वराबर होता है अब मैं आपसे एक पौरानिक कथा कहता हूं आप ध्यान पूर्वक सुनिए एक वैदिश नाम का नगर था जिसमें ब्रामन, शत्रिये, वैशे और शुद्र, चारो वर्न, आनंद सहीत रहते थे उस नगर में सदैव, वैद ध्वनी गुंजा करती थी तथा पापी, दूराचारी तथा नास्तिक उस नगर में कोई नहीं था उस नगर में चैतरत नाम का चंद्रवनशी राजा राजे करता था वैध अत्यंत विद्वान तथा धर्मी था उस नगर में वैकंजूस नहीं था सभी नगरवासी विश्नु भक्त थे और आबाल वृद इस्तरी पूर्ष एकादशी का वरत किया करते थे एक समय फालगुन मास के शुकल पक्ष की आमल की एकादशी आई उस दिन राजा प्रजा तथा बाल वृद सब ने हर्ष पूर्वक वरत किया राजा अपनी प्रजा के साथ मंदिर में जाकर पूर्ण कुम्ब स्थापित करके धूप दीप नवैद्य पंच रतनादी से धात्री यानिकी आमले का पूजन करने लगे और इस प्रकार स्तूती करने लगे हे धात्री तुम ब्रह्म सवरूप हो तुम ब्रह्मा जी द्वारा उत्पन हुए हो और समस्त पापो का नाश करने वाले हो तुमको नमस्कार है अब तुम मेरा अर्ग सविकार करो तुम शिरी राम चंद्र जी द्वारा सम्मानित हो मैं आपकी प्राथना करता हूँ अतै आप मेरे समस्त पापों का नाश करो। उस मंदिर में सब ने रातरी को जागरन किया। रात के समय वहां एक बहेलिया आया जो अत्यंत पापी और दुराचारी था। वह अपने कुटुम्ब का पालन जीव हत्या करके किया करता था। भूख और प्यास से अत्यंत व्याकुल वह बहेलिया इस जागरन को देखने के लिए मंदिर में एक कोने में बैठ गया। और विश्णु भगवान तथा एकादशी महात्मे की कथा सुनने लगा। इस प्रकारण्य मुनुश्यों की भांती उसने भी सारी रात जाक कर बिता दी। प्रात्यकाल होते ही सब लोग अपने घर चले गए तो बहेलिया भी अपने घर चला गया। घर जाकर उसने भोजन किया। कुछ समय बीतने के परशात उस बहेलिये की मृत्य हो गई। प्रणगिनी सेना के सहीत तथा धन धान्य से युक्त होकर दस हजार ग्रामों का पालन करने लगा। वह तेज में सूर्य के समान, कांती में चंद्रमा के समान, वीरता में भगवान विश्नु के समान और शमा में प्रित्वी के समान था। वह अत्यंत धार्मिक, सत्यवादी, करम वीर और विश्नु भग्त था। वह प्रजा का समान भाव से पालन करता था। दान देना उसका नित्य करतव्य था। एक दिन राजा शिकार खेलने के लिए गया। दैव योग से वह मारक भूल गया और दिशा ग्यान ना रहने के कारण उसी वन में एक व्रिक्ष के नीचे सो गया। थोड़ी देर बाद पहारी मलेच वहाँ पर आ गए और राजा को अकेला देखकर मारो मारो शबद करते हुए राजा की और दोडे। मलेच कहने लगे इसी दुष्ट राजा ने हमारे माता पिता पुत्र पोत्र आदी अनेक संबंदियों को मारा है तथा देश से निकाल दिया है अतै इसको अवश्य मारना चाहिए। ऐसा कहकर वे मलेच उस राजा को मारने दोडे और अनेक बरकार्स के अस्त्र शस्त्र उसके उपर फैंके। वे सब अस्त्र शस्त्र राजा के शरीर पर गिरते ही नश्ट हो जाते और उनका वार पुष्प के समान परतीत होता। अब उन मलेचों के अस्त्र शस्त्र उल्टा उनी पर परहार करने लगे जिस से वे मूर्चित होकर गिरने लगे। उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्य इस्त्री उत्पन हुई वह इस्त्री अत्यमत सुंदर होते हुए भी उसकी भृकुटी टेडी थी। उसकी आँखो से लाल लाल अगनी निकल रही थी जिस से वह दूसरे काल के समान परतीत होती थी। वह इस्त्री मलेचों को मारने दोड़ी और थोड़ी ही तेर में उसने सब मलेचों को काल के गाल में पहुचा दिया। जब राजा सोकर उठा तो उसने मलेचों को मरा हुआ देख कर कहा कि इन शत्रूओं को किसने मारा है इस वन में मेरा कुन हितैशी रहता है वह ऐसा विचार कर ही रहा था कि अकाशवानी हुई हे राजा इस संसार में विश्णो भगवान के अतिरिक्त कौन तेरी सहायता कर सकता है इस अकाशवानी को सुनकर राजा अपने राज्य में आ गया और सुख पूरवक राज्य करने लगा महर्शी विश्ष्ट बोले कि हे राजन यह आमल की एकादशी के वरत का प्रभाव था जो मुनुश्य इस आमल की एकादशी का वरत करते हैं वे परतेक कार्या में सफल होते हैं और अंत में विश्णो लोग को जाते हैं तो ये थी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और पास में लगे बैल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिविकेशन आपको मिल जाए और कोमेंट में जैशी किशना लि झाल